नमस्कार साथियों, स्वागत है आप सभी का ankit Inspires India पर। मैं हूं ankit avasthi. आप हैं मेरे साथ में एक ऐसे सेशन पर चर्चा करने के लिए जो कि आप लोगों के लिए बेहद काम का है। काम का क्यों है कि दुनिया में इस समय बदलता हुआ जो जियोपॉलिटिकल घटनाक्रम है उसे समझने के लिए आज के सेशन में दो एंगल्स हैं। एंगल किस तरह से हैं इसको समझने के लिए थोड़ा सा आप ये समझिए कि जिस प्रकार से दुनिया के दो ध्रुव रहे हैं वर्ल्ड वॉर 2 के बाद, उन्हें लगता है कि दुनिया में जो भी हो रहा है उसके पीछे नाम भी उन्हीं का आना चाहिए।
नमस्कार साथियों, स्वागत है आप सभी का ankit इंस्पायर्स।
आपको याद होगा कल के सेशन में जब हमने बताया था कि अमेरिका के द्वारा ये न्यूज़ निकल कर आ रही है कि 5 आई कंट्रीज ने कनाडा को ये इंटेल दिया था, ये खुफिया जानकारी दी थी कि निज्जर की हत्या के पीछे भारत का हाथ है, यानी अमेरिका की खुफिया एजेंसियों को ये पता था। तो हमने आपसे ये भी कहा था कि देखिए कनाडा मार्केट मामले को लेके आगे निकला था, बाद में इस क्रेडिट को लेके अमेरिका अपने साथ चला गया कि उसकी खुफिया जानकारी थी कि कनाडा ने ऐसा किया है, मतलब कि कनाडा में इंडिया ने ऐसा किया है। ठीक है, हम लोगों ने ठीक है कल भी रात को जब Apni Pathshala पे सेशन किया तब भी हमने ये क्लियर किया था कि यह अमेरिका का सोचना जो है ये बहुत हद तक कुछ उस प्रकार का है कि भाई कुछ भी हो हम दुनिया के मसीहा हैं, हम वर्चस्व रखते हैं। लेकिन दुनिया में इस दौर में एक और घटनाक्रम भी हुआ है। कौन सा घटनाक्रम? north korea का जो तानाशाह है kim jong un, उनकी यात्रा हुई थी हाल ही में रूस के लिए। 7 दिवसीय दौरा था, ट्रेन से गए थे, जिस पर भी हमने सेशन किया था। kim jong un का रूस के पास जाना दुनिया में एक चिंता पैदा किया कि kim jong un ने जो इतना सारा मिसाइलें बनाकर रखी हैं, इतनी सारी उसने जो न्यूक्लियर वेपन बना के रखे हैं, आने वाले समय में वह रूस को उन्हें देगा। आप में से हो सकता है किसी को यह डाउट हो कि रूस को जरूरत क्या है, तो जरूरत भाई जो फरवरी 2022 से युद्ध लड़ रहा है, लगभग दूसरा साल अब हो जाएगा, 5-7 महीने की बात, 6 महीने की बात और है। इतना लंबा युद्ध लड़ते समय आपको वेपन्स की जरूरत पड़ती है। वेपन के मामले में यूक्रेन को तो वेपन मिल रहा है पूरे पश्चिमी देशों के थ्रू, अमेरिका के पिछलग्गू नाटो अलाइज जो हैं उन सब के थ्रू, लेकिन रूस के पास वेपन सप्लायर कौन है? तो रूस के पास में जो ये रोग नेशन निकल कर आया that is उत्तर कोरिया, ये वेपन सप्लायर बनकर सामने आया। अब चर्चा है कि रूस और उत्तर कोरिया एक दूसरे के साथ एक दूसरे की मदद करेंगे, वेपन्स की खरीद फरोख्त चलेगी। खरीद फरोख्त के दौर में यह घटना आपको याद होगी, मैंने जब उत्तर कोरिया वाली बात बताई थी तब कहा था कि इंडिया जहां एक और 9 और 10 सितंबर के दिन G20 की बैठक अपने यहां आयोजित कर रहा है, वहीं उसी समय पर kim jong un रूस की यात्रा के लिए निकलने वाले हैं। मतलब यह बात है कि एक और धड़ा वहां पर क्रिएट हो रहा था रूस के पास। अब अगर भारत को अमेरिका यह चाहता है कि रूस पर केवल इसलिए भारत प्रेशर क्रिएट करे या रूस के खिलाफ भारत इसलिए खड़ा हो जाए कि देखो ये किसी तानाशाह की मदद ले रहे हैं, इसके लिए क्या पता अमेरिका ने ये कनाडा वाला ट्रंप कार्ड चला हो।
आज के सेशन में इसी विषय को अब विस्तार से समझने की आवश्यकता है, तो चलिए आगे बढ़ते हैं। मेरे प्यारे साथियों, जैसा कि आप सभी को पता है कि इंडिया को लेकर के दुनिया में यह बहुत अच्छी अंडरस्टैंडिंग है कि भारत रूस को लेकर सॉफ्ट कॉर्नर रखता है, और इसके बारे में हम लोगों ने कई जगह हमारे मंत्रियों ने भी खुल के कहा है कि भैया हमारे साथ इनकी एक लीगेसी जुड़ी है, लंबे समय से हम लोग इनके साथ मित्र रहे हैं, तो हम इनके खिलाफ सेम डे हो जाएं ये तो संभव नहीं है। यानी भारत और रूस की मित्रता वेस्टर्न वर्ल्ड को और विशेष रूप से अमेरिका को यदि एशिया में अपनी पैठ बनानी है तो ये बहुत चुभती है। अब वो ऐसा कारण खोजते हैं कि भारत को रूस के खिलाफ कैसे किया जाए। इसके पीछे हमेशा अमेरिका निरंतर तरह तरह के प्रयास करते रहता है। इवन कुछ का तो मानना यह है कि G20 के अंदर जिस प्रकार से भारत को कम्युनिके के माध्यम से G20 का जो डिक्लेरेशन डिक्लेयर करवाया गया, उसमें भी वेस्टर्न वर्ल्ड का जो सबसे बड़ा कारण था वो यही था कि भारत को अपनी तरफ से ये मत बताओ कि हम आपके लिए व्यवधान पैदा कर सकते हैं, भारत को ये बताओ कि हम तुम्हारे साथ हैं। अमेरिका के पिछलग्गुओं के द्वारा इंडिया में G20 को सफल बनाने में जो मदद की गई थी, उसके पीछे भी जानकारों का कहना है कि कहीं ये अमेरिका की चाल तो नहीं थी कि एक हाथ दे और एक हाथ ले, यानी कि हम तुम्हारा G20 successful बनाएंगे, तुम अंतर्राष्ट्रीय मंचों पर हमारे साथ आ जाना, कुछ ऐसा तो नहीं था। चलिए आज के सेशन में और ज़्यादा जो जानते हैं, मैं चीज़ों को कड़ी दर कड़ी आपके सामने पेश कर रहा हूं, आप कनेक्ट करते चले जाइएगा। 13 सितंबर की यह खबर है, हमने जब आपके साथ साझा की थी कि 4 साल बाद अपनी बुलेट प्रूफ ट्रेन से रूस के तानाशाह kim jong un रूस पहुंचे थे। हमने प्रॉपर तरीके से सेशन किया हुआ, आप समय निकाल कर देख सकते हैं। kim jong un का भव्य स्वागत हुआ था रूस के अंदर आज से 10 दिन पहले, 12 दिन पहले, और वहां पर बाकायदा <clears throat> ये बात निकल कर आई थी कि ये किसी उद्देश्य से वहां पर गए हैं। लेकिन आज की जो खबर जिस पर हम चर्चा करने के लिए मजबूर हुए हैं, उसके पीछे का क्या कारण है। हाल ही में हमारे विदेश मंत्री अमेरिका की यात्रा पर थे। कौन सी यात्रा? यूनाइटेड नेशन जनरल असेंबली की मीटिंग थी। जनरल असेंबली की मीटिंग में जब भारत के विदेश मंत्री पहुंचे तो वहां पर 4 देश जिन्हें quad कंट्री कहा जाता है, अमेरिका, जापान, ऑस्ट्रेलिया और इंडिया, ये चारों की चारों देश एक अपने विदेश मंत्रियों की अलग से बैठक बुलवाए और उस बैठक में north korea के ऊपर सवाल जवाब खड़े कर दिए। रूस से कहा कि आप इनसे वेपन नहीं लें, और साथ में उस जॉइंट स्टेटमेंट में भारत को भी साथ ले लिया। ये अपने आप में एक बहुत बड़ी बात है। तो आप इधर देख सकते हैं, India joins US, Australia, Japan to urge Russia against arm deal with North Korea. ये अपने आप में एक बहुत बड़ी खबर है कि इंडिया को इन लोगों ने अपने साथ लेने का जो प्रयास किया इस मुद्दे पर, इसे दुनिया अपने आप से समझने के लिए मजबूर है कि अल्टीमेटली इंडिया को इन्होंने अपने साथ लेकर रूस के ऊपर दबाव बनाने के लिए ले लिया। आपको मालूम होना चाहिए अधिकांश मामलों में इंडिया न्यूट्रल रहता है, बोलता नहीं है, शांति रखता है, लेकिन ऐसे मामले पर यह हमसे बुलवा लिए, ये अपने आप में एक बड़ा पॉइंट निकल कर आता है, ठीक है ना।
चलिए तो आपको इसके बारे में बताएं, लेकिन उससे पहले एक जरूरी जानकारी फिर से साझा कर दें। मेरे प्यारे साथियों, अपनी पाठशाला स्टेट पीसीएस कैटेगरी के अंदर एक नया चैनल ला चुकी है, आप उसे जाकर ज्वाइन कर सकते हैं। चैनल में जाकर आप सर्च करें, आपको वहां पर मिल जाएगा। स्टेट पीसीएस में हमने कल ही मध्य प्रदेश के अंदर पीसीएस की परीक्षा के लिए एक जबरदस्त नोटिफिकेशन शेयर किया है, जिसमें बताया है कि मध्य प्रदेश की पीसीएस बनने के लिए आपके पास 2 प्रीलिम्स एक साल में देने का मौका है। यदि आप में से कोई भी साथी अपने आप को पीसीएस के लिए फिट पाता है तो जाकर के इस बारे सेशन को देख ले, अपनी पाठशाला पर डला हुआ है। हमारे द्वारा अब यूट्यूब पर लगातार सेशंस करवाए जा रहे हैं अपनी पाठशाला पीसीएस कैटेगरी में पीसीएस को ध्यान में रखते हुए। आप चाहें तो उसे इस प्रकार से भी ढूंढकर ज्वाइन कर सकते हैं। 1 अक्टूबर का आरएएस प्री है, उसे ध्यान में रख करके लगातार क्लासेस चल रही हैं। हमारे हैंड रिटन नोट्स 1999 के अंदर आपके घर तक पहुंचने के लिए तैयार हैं। अपनी पाठशाला ऐप पर जाकर इन्हें आप ऑर्डर कर सकते हैं। इतने के साथ साथ अधिक जानकारी के लिए आपके लिए हमारा कॉल सेंटर सुबह 10 से लेकर शाम 6 तक, मंडे से लेकर सैटरडे तक अवेलेबल है। साथियों, भारत और कनाडा के बीच बिगड़ते रिश्तों में जहां तक अब तक हमारे लिए कनाडा ही एक विलन बना हुआ था, हमें लग रहा था कि जस्टिन ट्रूडो भारत में हुई बेइज्जती से परेशान होकर ये सब किए हैं। उस पर हमने प्रॉपर तरीके से सेशन भी किया है जो कि आपको अपडेटेड है। लेकिन कल जब हमने सेशन किया तो हमने अपने सेशन में एक बात पर आपका ध्यान आकर्षित करवाया था। जो सेशन में हमने ये कहा था कि US envoy says Canada receive 5 Eye intel against India, यानी कि ये बात निकल कर आई है कि अमेरिका के एनवॉय के द्वारा 5 आई कंट्रीज के द्वारा 5 आई कंट्रीज में अमेरिका के साथी सहयोगियों के अंदर America, Britain, New Zealand, Australia और कनाडा, ये 5 देश जो एक दूसरे के साथ में खुफिया जानकारी साझा करते हैं, कनाडा को इन्होंने जानकारी दी थी कि इस प्रकार से भारत का इन्वॉल्वमेंट है। आपको याद होगा कल के सेशन में मैंने ये भी कहा था कि भारत ने जब कनाडा ने जापान से जब पूछा कि आपका क्या मत है, क्या वो भारत के साथ हैं या भारत के खिलाफ हैं, तो उन्होंने साफ कहा कि वो कनाडा के साथ नहीं है। ये सारी चीजें अब संयुक्त रूप से कहीं और हमें लेकर जा रही हैं। यानी आप विचार करिए कितने सारे चैप्टर्स खुलकर आ गए हैं। पूछिए कैसे? आप देखिए, एक तरफ कनाडा पर अमेरिका ने इस प्रकार की लीड देकर के कनाडा को आगे निकाला, ये दिखा करके कि देखो इंडिया को हम इस मामले पर दबा सकते हैं। राजनीति, हम सोचते हैं कि देश के अंदर चुनावी राजनीति होती है, जियोपॉलिटिक्स उससे भी ऊपर की कहीं चलने वाली चीज है। जियोपॉलिटिक्स में दुनिया के सब देश अपने अपने हितों को बेस्ट पाने के लिए जुटे हुए हैं और ऐसी स्थिति में अमेरिका द्वारा कनाडा को यह खुफिया जानकारी देना कि तुम्हारे यहां पर यह कांड इंडिया ने करवाया है, ये इंडिया पर एक प्रेशर क्रिएट करने का तरीका हो सकता है, इससे इनकार नहीं किया जा सकता। प्रेशर किस बात के लिए? russia के खिलाफ भारत को यूज करने के लिए। भारत को किस तरह से यूज किया जाए?
केवल किसी को साइकोलॉजिकल प्रेशर क्रिएट नहीं करवाना है, प्रेशर असल मायने में यह क्रिएट करवाना है कि दुनिया में रूस को आइसोलेट किया जाए। ना केवल आइसोलेट किया जाए बल्कि इंडिया जो रूस के प्रति वफादार है, तेल मंगाने के मामले में, वेपन्स मंगाने के मामले में इंडिया का मार्केट वेस्टर्न वर्ल्ड ग्रैब करना चाहता है। इसीलिए इस लेवल के पासे खेले जा रहे हैं। और उन पासों में ये वाला जो पासा हमने आपको बताया कि इंटेल दी गई थी हमारे बारे में, खुफिया जानकारी दी गई थी, यह अपने आप में इशारा करता है। आप पूछेंगे तो क्या इसमें उन्हें कोई सफलता मिली? कह सकते हैं कि सफलता मिली। आप पूछेंगे कैसे? क्योंकि हमारे विदेश मंत्री अभी जब अमेरिका की यात्रा पर हैं, यूनाइटेड नेशन जनरल असेंबली की 78th meeting में गए हुए हैं, वहां पर यह तस्वीर लोगों का ध्यान बड़ा अपनी ओर आकर्षित कर रही है। कौन सी तस्वीर? ये तस्वीर जिसमें चार देशों के विदेश मंत्री, अमेरिका, ऑस्ट्रेलिया, इंडिया और जापान, चारों आपको एक फ्रेम में दिखाई दे रहे हैं। चार देश, चार देश का संगठन quad है और इस quad को चाइना तो कहता हुआ आया ही है कि यह भारत नहीं अपितु अमेरिका का नाटो है, एक्सटेंडेड नाटो है इंडियन ओशियन के अंदर। यह कहता हुआ चीन आया है और वो चीज यहां पर विजिबल हो रही है। ऐसा लोगों का कहना है कि अमेरिका अपने प्रयासों में सफल हुआ। कैसे सफल हुआ? सफल इस तरह से हुआ क्योंकि इन चार देशों ने मिलकर के रूस के खिलाफ एक बात रेज की है, कंसर्न रेज की है, चिंता रेज की है। क्या देखिए, US, South Korea, Japan raise concern over Russia North Korea military cooperation. रूस और north korea के बीच में जो मिलिट्री सहयोग हो रहा है उसके बारे में आप देख सकते हैं, लिखा है India has joined the United State. ये अपने आप में अमेरिका की एक बड़ी जीत है। अब तक इंडिया द्वारा रूस के मामले में हमेशा खिलाफत की गई है, अर्थात भारत वोट ही नहीं दिया, भारत एब्सटेन किया है हर जगह वोटिंग से। लेकिन अभी जो न्यूज आप देख रहे हैं वो क्या है, इंडिया ने यूनाइटेड स्टेट, जापान और ऑस्ट्रेलिया को ज्वाइन किया है russia के खिलाफ। आप इधर देख सकते हैं arm transfer deal North Korea के लिए इंडिया ने प्रेशर क्रिएट करने में बयान दिया है, ऐसा कहना है। आप देख सकते हैं एक्सटर्नल अफेयर मिनिस्टर हमारे जो हैं S Jaishankar joined his Japanese, Australian, American counterpart Yoko Kamikawa, Penny Wong and Antony Blinken for a meeting of Quad of the sideline to the United States General Assembly. आप यहां पर देख सकते हैं एक जॉइंट स्टेटमेंट जारी किया गया, जिस जॉइंट स्टेटमेंट में लिखा है कि we reaffirm our commitment to complete denuclearization of North Korea consistent with UNSCR and we urge North Korea to abide by all its obligation under the UNSCR and engage in substantive dialogue. यानी कि north korea पर जो सैंक्शंस लगे हुए हैं वो सैंक्शंस मानने के लिए north korea को बाध्य किया जाए। साथियों, north korea तो दुनिया का सबसे ज्यादा सैंक्शन झेलने वाला देश है, लेकिन जिससे ये हाथ मिला रहा है वो भी टॉपर ही लिस्ट में शामिल है।
दोनों ही सैंक्शन सबसे ज्यादा झेल रहे हैं और दोनों जो सैंक्शन झेलने वाले देश हैं इन पर अब और क्या सैंक्शन लगा लोगे, क्योंकि ये तो एक दूसरे से हाथ मिला लिए हैं। इनको आप कहते हो कि न्यूक्लियर वेपन मत रखो, इनको क्या कहोगे? ये तो यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल के परमानेंट मेंबर हैं। परमानेंट मेंबर हैं तो आपका यूएनएससी के थ्रू कोई भी रेजोल्यूशन, कोई कार्य ही नहीं करेगा north korea के खिलाफ। ये अपने आप में बड़ी चीज है। आप जापान के द्वारा जारी किया गया ज्वाइंट स्टेटमेंट दे सकते हैं जिसकी चौथी पंक्ति में लिखा है रिगार्डिंग north korea. आप यहां पर देखें, आप शायद इस बात को देख पाएं और पहचान पाएं। यहां लिखा है regarding North Korea the four ministers condemn North Korea's destabilising ballistic missile launches in the violation of UN Security Council resolution and reaffirm their commitment to the complete denuclearization of North Korea in accordance with the, यहां पर आप देख सकते हैं सिक्योरिटी काउंसिल मिनिस्टर्स का यहां पर पॉइंट लिखा हुआ आ रहा है। जापान टाइम्स का भी आप स्टेटमेंट देख सकते हैं, Quad minister urge United Nation member not to trade arm with North Korea, और इसमें भारत के विदेश मंत्री की तस्वीर है। यानी कि जियोपॉलिटिकली एक बड़ा खेला इस समय अमेरिका में खेला गया है और उस खेलने में बहुत सारी चीजें अब वो कनेक्टिंग the dot के माध्यम से पता चल रही हैं कि संभवतया ये हो सकता है कि विदेश मंत्री का अमेरिका जाना तो तय था, लेकिन उससे पहले ट्रूडो के द्वारा ये बयान देकर के, इंडिया के खिलाफ बयान देकर के थोड़ा सा इंडिया की इमेज को बट्टा लगाने का प्रयास किया गया। यानी कि दुनिया का बहुत सा राज पता तो सबको रहता है, लेकिन उसका कब उपयोग किया जाए यह अमेरिका ने बखूबी खेला है। संभवतया इंडिया के केस में अमेरिका ने ऐसा खेलकर भारत को रूस के खिलाफ north korea पर प्रेशर क्रिएट करने के लिए काम लिया है। जियोपॉलिटिक्स शायद इसी का नाम हो। आप पूछेंगे कि क्या भारत इस तरह से यह हरकत करके अपने आप के बारे में खिलाफ नहीं सोच रहा होगा क्या? बिल्कुल, लेकिन सच ये है कि भारत north korea का समर्थन नहीं करता है। चूंकि भारत यूनाइटेड नेशंस की बात मानता है, इसीलिए भारत यूनाइटेड नेशंस के तत्वाधान में north korea पर जब भी एक्शंस लिए गए हैं उसमें यूनाइटेड नेशंस के साथ रहा है। अगर भारत ने north korea पर प्रेशर क्रिएट करने के लिए यह काम किया है तो इसमें कोई गलत नहीं है, लेकिन चूंकि north korea रूस का साथ दे रहा है, यही अमेरिका चाहता था। यानी बाइडेन कामयाब हुए। किस मामले में कामयाब हुए? इंडिया को थोड़ा ही सही अपनी तरफ लाने में कामयाब हुए। आपके दिमाग में प्रश्न बनेगा और आप दिमाग दौड़ाने लगेंगे कि सर कहीं ऐसा तो नहीं है कि जो अब तक पिछले महीने जितनी भी घटनाक्रम चली हैं उन सबके तार रूस पर प्रेशर क्रिएट करने के लिए ही हों। कह सकते हैं, क्योंकि दुनिया में असल में ये दो ही ताकत हैं जो आर्म्स के अंदर सबसे टॉप सेलर्स हैं, अमेरिका और russia, और इन दोनों की असली लड़ाई इसी में वर्चस्व को प्राप्त करना है। तो क्या अमेरिका के द्वारा यह सारा खेला इंडिया को आर्म्स के मामले में अपनी तरफ करने और रूस के खिलाफ करने के लिए था? इन पॉइंट से समझने का प्रयास करते हैं। आपको यह तो ज्ञात होगा ही कि G20 मामले में भारत ने जो सक्सेस प्राप्त की है, जिसे लेकर रूस खुद बोला कि यह हमें विश्वास नहीं था कि ऐसा हो जाएगा, लोगों का दिमाग दौड़ने लग रहा है कि अल्टीमेटली G20 में भारत की सफलता बिना वेस्टर्न वर्ल्ड के पॉसिबल नहीं थी। विदेशी कंपनी, विदेशी देश, ये जो पश्चिमी देश हैं, इन्होंने निश्चित ही भारत को अपने लेवल पर जो समर्थन दिया उसकी एवज में कुछ ना कुछ डिमांड किया होगा, और उस डिमांड में ये वाला काम G20 तो इंडिया सक्सेसफुली करा ले गया, लेकिन क्या ये कहा जा सकता है कि G20 के साथ साथ किन्हीं और मसलों पर इंडिया को साथ लिया जाएगा? दूसरा पॉइंट आपको याद होगा, जब भी यूनाइटेड नेशंस के अंदर रूस के खिलाफ वोटिंग का प्रयास हुआ है, इंडिया के द्वारा हमेशा उस पर एब्सटेन किया गया है। आप हमेशा देख सकते हैं इंडिया चाइना एब्सटेन एब्सटेन, हम वोट ही नहीं देते। लेकिन ऐसे मामले में आप quad के माध्यम से north korea के खिलाफ भारत को बुलवा कर अपने पक्ष में करने में कामयाब हुए हैं। इसके साथ साथ एक चीज और जानने की योग्य है, और वो क्या है, जिस प्रकार से लास्ट ईयर जो quad समिट हुई उसमें मोदी जी जापान गए थे, 4 देशों की मीटिंग में, जहां बाइडेन भी थे, ऑस्ट्रेलिया के पीएम भी थे, जापानी पीएम और भारत के पीएम थे। ऐसी ही quad मीटिंग 2024 में इंडिया में होने वाली है। ऐसी स्थिति के अंदर जब इंडिया में 4 बड़े देश आएंगे तो ये भारत पर फिर से प्रेशर क्रिएट करने की टैक्टिक है कि हम एक्सटेंडेड नाटो जब आपके साथ सोचते हैं तो आप हमारे बारे में क्या सोचते हैं। कहने का मतलब ये है कि भारत का जो बिल्कुल मध्यम मार्ग पर चलना है वो डगर बड़ी कठिन है। उस कठिन डगर में जहां america अपनी तरफ करने के लिए कोई भी कसर नहीं छोड़ रहा है, वहीं दूसरी ओर रूस के द्वारा भी निरंतर प्रयास जारी है कि वो भारत के साथ अपने रिलेशंस को बराबर रखे, बरकरार रखे। एक और पॉइंट निकल कर आता है जिसको सबसे ज़्यादा तवज्जो दी जा सकती है, और वो ये है कि north korea के खिलाफ बोलने में भारत की अपनी भी एक मजबूरी है, और वो क्या है, भारत जापान का बड़ा सहयोगी देश है। भारत और जापान की जबरदस्त मित्रता है। जापान भारत में एक बड़ा इन्वेस्टमेंट करने वाला देश है। टॉप 5 इकोनॉमीज में से जापान एक है। और ऐसी स्थिति में जापान को जो सबसे बड़ा थ्रेट है वो north korea से है। आपको याद होगा कि जापान के सी के जस्ट सामने north korea है। north korea का ये जो पागल तानाशाह है, ये अपने लेवल पर जब मिसाइलें दागता है तो कई बार जापान के एक्सक्लूसिव इकोनॉमिक जोन के अंदर इनके मिसाइल जाकर गिरती हैं, जिसकी वजह से इस क्षेत्र में जापान के ऊपर प्रेशर क्रिएट होता है। मेरे प्यारे साथियों, आपने बहुत बार ऐसी तस्वीरें देखी होंगी, हमसे सुनी होंगी, जब जापान के ध्यान में रखते हुए इनके द्वारा मिसाइलें लॉन्च की गई हैं जो जापान के पानी में जाकर गिरी हैं। चूंकि जापान अपने पास वेपन नहीं रखता, ऐसी स्थिति में north korea पर प्रेशर क्रिएट करने के लिए ये वाला मेथड अपनाना जरूरी था।
इसका मतलब यह हुआ कि जापान के खिलाफ, जापान का साथ देते हुए हमने north korea पर प्रेशर क्रिएट करने का प्रयास किया है। ये तस्वीरें बयान करती हैं कि भारत और जापान की मित्रता बहुत ही स्ट्रांग क्वालिटी की है और ऐसी स्थिति में जापान को अपने साथ चाहने के लिए हमें north korea की खिलाफत करनी थी। और यहां पर ध्यान देने योग्य बात यह भी है मेरे प्यारे साथियों कि भारत जापान को अभी G7 वाले केस में जब कनाडा ने जापान से पूछा कि क्या आप हमारे साथ हैं, तो जापान ने साफ कनाडा को मना कर दिया। यह अगेन दर्शाता है कि जियोपॉलिटिक्स में एक हाथ दे और एक हाथ ले वाला ही व्यवहार चलता है। उम्मीद है आप लोगों को ये बात बेहतरीन तरीके से समझ में आ गई होगी। आप जान सकते हैं कि इंडिया के अंदर जापान बहुत सारा पैसा इन्वेस्ट करने का पहले भी मन बना रखा है, आगे भी इन्वेस्टमेंट करेगा। भारत के लिए जापान बहुत मायने रखता है। बाकी इस पूरी घटना को जानने के बाद आपका क्या मत है, आप इस जियोपॉलिटिक्स को कैसे देखते हैं, इसे बताने के लिए आप हमें हमारे ट्विटर पर जाकर बता सकते हैं। हमारा ट्विटर हैंडल है ankit Kumar avasthi के नाम से, वेरीफाइड अकाउंट है, KA ankit हमारा ट्विटर हैंडल है। आप वहां जाकर हमें सर्च कर सकते हैं और वहां पर कनेक्ट होकर जियोपॉलिटिक्स में जो भी चल रहा है हमें अपडेट कराएं। फिलहाल के लिए इतना ही, अपना ख्याल रखें। और हाँ, आप लोगों के लिए कुछ बेसिक अनाउंसमेंट है। जैसा मैंने आपसे कहा कि MPPCS के लिए हमारे द्वारा एक सूचना का वीडियो बनाया गया Apni Pathshala पर, आप जाकर उसे देखें। और अगर आप इंटरेस्टेड हैं कि हम उस क्षेत्र में आपके लिए कुछ कार्य करें तो हमें वो जिम्मेदारी दें ताकि हम अपनी टीम के माध्यम से किफ़ायती दरों पर बेहतरीन शिक्षा आप तक पहुंचा सकें। Apni Pathshala PCS YouTube channel चालू हो चुका है, जहां का आप जाकर बढ़िया से अपने लिए 1 अक्टूबर का जो RAS pre का एग्जाम है उसे बेहतरीन तरीके से टारगेट कर सकते हैं। फिलहाल के लिए इतना ही। और हाँ, यदि घर बैठे आपको नोट्स चाहिए चारों सब्जेक्ट के तो अभी ऑर्डर करिए Apni Pathshala एप्लीकेशन से। Thank you so much.